हेलो दोस्तों, स्वागत है सभी का आपका अपने चैनल basic knowledge में। दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं सब्जेक्टिव क्वेश्चंस। जी आप सभी का बहुत ज़्यादा डिमांड है सब्जेक्टिव बताइए, सब्जेक्टिव बताइए। देखिए सब्जेक्टिव पढ़ना बहुत जरूरी है, सब्जेक्टिव करोगे तो दोस्तों ऑब्जेक्टिव भी हो जाएगा। तो आज हम लोग इसमें देखने वाले हैं टॉप सेवन सब्जेक्टिव, जितना बता रहा हूँ दोस्तों सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से आप लोगों का कई कई बार पूछा गया सारे सवाल। ठीक है, चलिए शुरू करें इस वीडियो को, देख लीजिए एक सवाल और आप लोग को सब्जेक्टिव और भी वीडियो आएगा। देखिए हिंदी में एक बार वीडियो देखोगे ना तो उसको रटना नहीं पड़ेगा, मतलब एक बार देखोगे तो ही आप एग्जाम में जाकर लिख सकते हो। इस प्रकार का कहानी टाइप का होता है और मैं आपको समझा दूंगा तो और भी ज़्यादा दिक्कत नहीं है। चलो हिंदी का बहुत ही वायरल क्वेश्चन है, देख लेते हैं क्या क्वेश्चन है और उसको समझ लीजिए आप लोग। चलो फटाफट से देख लेते हैं। तो सबसे पहला सवाल है, मनुष्य के जीवन में आस पड़ोस का महत्व होता है, परंतु महानगरों में रहने वाले प्राय पड़ोर पड़ोस कल्चर से वंचित रह जाते हैं, इस बारे में अपने विचार लिखिए। ये दोस्तों मन लेखिका मन्नू भंडारी द्वारा जो है उसी में था एक कहानी ऐसी भी। तो दोस्तों इसमें क्या है कि बोल रहा है कि मनुष्य के जीवन में आस पड़ोस का महत्व होता है, परंतु जो महानगर बड़े बड़े शहर होते हैं, क्या होता है, वहाँ रहने वाले लोग प्राय पड़ोस कल्चर से वंचित, मतलब वहाँ पड़ोसी कोई नहीं होता है, पड़ोसी पड़ोसी को नहीं जानता, समझ रहे हो आप, जहाँ रहा रहोगे उसके बगल वाले को नहीं जानोगे, इस प्रकार होगा। वहाँ पे गाँव में देखते हो पड़ोसी का कितना साथ होता है। तो इस बारे में अपना विचार लिखना है। देखो आज के मनुष्य के संबंधों का क्षेत्र सीमित होता जा रहा है। अभी का जो मनुष्य उसका संबंध का क्षेत्र क्या सीमित, मतलब लिमिटेड होता जा रहा है। मनुष्य आत्मकेंद्रित होता जा रहा है, मतलब मनुष्य किसी और पर ध्यान नहीं, उसका सिर्फ अपने अंदर सिमट कर रह गया। महानगर में रह रहा है, अपने घर में सुबह जा रहा है काम पे, रात को आ रहा है, बस अपने अंदर ही सिमट कर रह जा रहा है। उसके बगल में कौन है कुछ नहीं, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता उसको। उसे अपने सगे संबंधियों तक के बारे में अधिक जानकारी नहीं होती। भाई साहब सुनो, उसके सगे संबंधी तक की जानकारी नहीं होती, पड़ोस वाला क्या ख्याल रखेगा, क्या सुने बात सुनेगा। यही कारण है कि आज के समाज में पड़ोस कल्चर लगभग लुप्त हो जा रहा है। लोगों के पास समय का अभाव होता जा रहा है, मनुष्य के पास इतना समय नहीं है कि वो पड़ोसी से मिलकर उनसे बातचीत करे। क्यों? क्योंकि ये सब भागा धापी है ना, सुबह काम पर जाओगे और शाम को लौट आओगे। कई बार दोस्तों ये समय की मांग भी है, समय के अनुसार लोग, क्योंकि अभी सभी कोई कमा रहे हैं, पैसा चाहिए सभी को, बिना उसका परिवार कैसे चलेगा। तो सुबह काम पे जा रहे हैं, शाम को आ रहे हैं, भागा धापी, कंपटीशन है, होड़ है, करना पड़ेगा, मुझे आगे बढ़ना पड़ेगा, नहीं तो और आगे कोई और आगे बढ़ जाएगा, और इसमें उसको वक्त नहीं मिलता है और खुद अपने जीवन में जो सुख होता है उसको नहीं ले पाते हैं, पड़ोसी से बात नहीं कर पाते हैं, पड़ोसी से मिल नहीं पाते हैं, ठीक है, उसका यही पता नहीं तो पड़ोस में कौन रहता है। तो इस प्रकार ये चीज़ है। अगला सवाल, पठित पाठ के आधार पर तुलसीदास की भाषा सौंदर्य पर प्रकाश डालिए। मतलब तुलसीदास की भाषा सौंदर्य पर लिखने वाला, चलो बैटरी डाउन हो चुका है बट हमारा बैटरी डाउन नहीं हुआ अभी। तुलसीदास द्वारा लिखित रामचरित मानस अवधी भाषा में लिखी गई, याद रखना ये अवधी भाषा में लिखी गई थी। कौन सी भाषा? अवधी भाषा, ठीक है। अब आगे देखो क्या बोल रहा है, यह काव्यांश रामचरित मानस के बालकांड से ली गई है। दोस्तों यह काव्यांश रामचरित मानस के बालकांड से ली गई है। इसमें अवधी भाषा का शुद्ध रूप से प्रयोग देखने को मिलता है। तुलसीदास ने इसमें दोहा, छंद, चौपाई का बहुत ही सुंदर प्रयोग किया है, जिसके कारण काव्य के सौंदर्य तथा आनंद में वृद्धि हुई है और भाषा के लयबद्धता बनी रही है। तुलसीदास जी ने अलंकारों के सटीक प्रयोग से इस भाषा को और भी सुंदर और संगीतात्मक बना दिया, संगीतात्मक बना दिया। तो इसको थोड़ा आप लोग याद रखना क्या कि तुलसीदास द्वारा लिखित तो रामचरितमानस किसमें था? अवधी भाषा में लिखा गया था, ठीक है। यह काव्यांश रामचरितमानस के बालखंड से ली गई है। और आप लोग जो तुलसीदास द्वारा लिखा गया जो कविता है वो किससे लिया है?
रामचरितमानस के बालखंड, बालकांड से लिया गया है और इसमें अवधी भाषा का बहुत ही सुंदर, ठीक है, शुद्ध रूप में प्रयोग देखने को मिलता है। तुलसीदास ने इसमें दोहा यूज़ किया है, छंद यूज़ किया है, चौपाई यूज़ किया है, बहुत ही सुंदर प्रयोग किया उसका, जिसके कारण क्या हुआ, काव्यिक जो कविता है, काव्य का जो सौंदर्य है बिल्कुल एकदम बढ़ गया है, बहुत ही अच्छा है। तुलसीदास क्यों बढ़ गया? क्योंकि तुलसीदास ने काव्य मतलब क्या चौपाई, जो छंद, जो दोहा यूज़ किया उसमें कविता बहुत ही एकदम बहुत ही अच्छा हो गया है। भाषा में लयता बनी रही है। तुलसीदास जी ने अलंकारों का भी सटीक प्रयोग किया है, इसकी भाषा और भी सुंदर और संज्ञात्मक बना दिया है। तो इस प्रकार से उसकी भाषा के बारे में मेन मेन पॉइंट चीज़ याद रख लेना, ठीक है। आप मेन मेन पॉइंट याद रखना, बस हो जाएगा। चलो आगे बढ़ते हैं दोस्तों, नेक्स्ट तीन नंबर, कवि की आंख फागुन की सुंदरता से क्यों नहीं हट रही है? दोस्तों कवि की आंख फागुन से सुंदर हटेगी भी तो कैसे? फागुन में कितना मनमोहक होता है चारों तरफ दृश्य। देखो फागुन का मौसम तथा दृश्य अत्यंत मनमोहक होता है, मतलब मन मोह लेगा, चारों तरफ दृश्य अत्यंत स्वच्छ तथा हरा भरा देगा, जिधर देखोगे उधर हरियाली, पेड़ पौधों में फूल उगे, फूल है, पत्ते हैं हरे हरे, एकदम देखोगे तो मन मोह जाएगा। पेड़ों पर कहीं हरी तो कहीं लाल फल पत्तियां हैं, पेड़ों में कहीं हरी तो कहीं एकदम लाल लाल पत्तियां हैं, फूलों की मंद मंद खुशबू हृदय को मुग्ध कर लेती है। और इसीलिए दोस्तों कवि की आंख फागुन की सुंदरता से हट नहीं रही है। दोस्तों कवि की आंख क्यों, किसी की भी आंख नहीं हटेगी, समझ इतनी अच्छी आ, मतलब सुंदरता आ जाती है, चारों तरफ हरियाली दिखता है, समझ लो। कवि जयशंकर प्रसाद ने जो सुख का स्वप्न देखा उसे कविता में किस रूप में व्यक्त किया, ठीक है। तो ये दोस्तों आप लोगों का शायद ये नहीं है, ठीक है, तो गलती से लिखा गया है, ये आप लोग का पार्ट में नहीं है। चलो आगे देखो, गोपियों के अनुसार राजा का धर्म क्या होना चाहिए? तो गोपियों के अनुसार राजा का धर्म उसकी प्रजा की हर तरह से रक्षा करना होता है तथा नीति से राजधर्म का पालन करना होता है। एक राजा तभी अच्छा कहलाता है जब वो अनीति का साथ ना देकर नीति का साथ दे। दोस्तों गोपियां ये बात क्यों कहती है? क्योंकि वो श्री कृष्णा का इंतजार कर रहे थे, ठीक है। श्री कृष्ण अब राजा बन चुके हैं, ठीक है, अब गोपियों को भूल चुके हैं, मतलब भूले नहीं है जो भी है। वो उद्धव को भेज देते हैं गोपियों के पास, कहते हैं उनको योग का संदेश दे क्या हो कि हाँ मेरे बिना भी रहना सीख ले। तो गोपियाँ बहुत ही खरी खोटी सुनाती उद्धव को कि तुम तो तेल की मटकी के समान हो, तुम कमल के पत्ते के समान हो, कि श्री कृष्ण के पास रहकर भी तुम पर प्रेम का असर नहीं पड़ा है, ठीक है, आपका संदेश मुझे कड़वी ककड़ी के समान लग रहा है, ठीक है, हम लोगों का हाल तो हारिल पक्षी के समान हो गया है। ये लड़कियां बोल रहे हैं, हारिल पक्षी मतलब दोस्तों वो अपने पंजे में एक लकड़ी को लटकाए रखती है और उसको छोड़ना नहीं चाहती। उसी प्रकार श्री कृष्ण को ये लोग मन से निकालना नहीं चाहते, निकाल नहीं पा रही है, ठीक है। तो गोपियों के अनुसार क्या बोल रही है, राजा का धर्म क्या होना चाहिए? श्री कृष्ण बोल रहे हैं कि गोपियों के अनुसार राजा का धर्म उसकी प्रजा की हर तरह से रक्षा करना होता है तथा नीति से राजधर्म का पालन करना होता है। श्री कृष्ण वो कह रहे हैं ये चीज, एक राजा तभी अच्छा कहलाता है जब वो नीति अनीति का साथ ना देकर नीति का साथ दे। यानी कि दोस्तों जिस प्रकार गोपियां तड़प रही है, गोपियां उसके याद में रो रही है, तो श्री कृष्ण को चाहिए कि वो उसके पास आए, उनसे बात करे, ठीक है, ताकि उन लोगों को ये जो तड़प है वो दूर हो और उनसे वार्तालाप हो। पठित पाठ के आधार पर फादर कामिल बुल्के की जो छवि उभरती है अपने शब्दों में लिखिए। तो देखो पाठ के आधार पर फादर कामिल बुल्के मानवीय करुणा के अवतार प्रतीत होते हैं, ठीक है, मानवीय करुणा के अवतार, उसमें दयालुता भरपूर था, मतलब बहुत ही करुणामयी इंसान थे।
जिनमें वात्सल्य और ममता कूट कूट कर भरती, समझ रहे हो, जैसे माँ अपने बच्चे को कैसे प्यार करती, इस प्रकार उसमें वात्सल्य और ममता कूट कूट कर भरी हुई थी। किसमें? फादर कामिल बुल्के में। अपने प्रियजनों के प्रति अत्यधिक आत्मीयता रखते हुए उन पर करुणा, ममता, वात्सल्य की वर्षा निरंतर करते रहते थे। क्या? अपने जो भी उसके प्रियजन होते, प्रियजन मतलब उसके चाचा भाई भतीजा नहीं, जो भी आसपास उसके आस पड़ोस रहते, जो भी उसके शरण में जाते, ठीक है, जो भी उसके प्रियजन थे, उसके प्रति आत्मीय मतलब बहुत ही प्यार दिखाते, समझ रहे हो, बहुत ही ज़्यादा करुणा, ममता, वात्सल्य की वर्षा निरंतर करते रहते, ठीक है। अपने प्रियजनों के प्रति इतनी आत्मीयता देखते ही अपने आशीर्वादों से लोगों को मन, मन को लबालब करते थे। और इतना प्यार जब दिखाते थे, इतना प्यार दिखाते थे अपने प्रियजनों के प्रति, इतनी आत्मीयता को रख, रखते थे प्रियजनों के प्रति कि अपने आशीर्वादों से लोगों का मन को लबालब भर देते थे, समझ रहे हो। इस तरह वे मानवीय करुणा के अवतार कहते। मानवीय करुणा के अवतार क्यों? बहुत ही करुणा भरा था उसमें, बहुत ही प्यार था, स्नेह था सबसे, ठीक है, बहुत ही ज़्यादा प्यार करते थे, किसी को दुख नहीं देते, देते थे। तो इस वजह से दोस्तों उसको, उसको उनको मानवीय करुणा के दिव्य चमक कहा गया। अगला सवाल है, बिस्मिल्लाह खां के जीवन से जुड़ी घटनाओं और व्यक्तियों का उल्लेख करें जिन्होंने उनकी संगीत साधना को समृद्ध किया। देखो बिस्मिल्लाह खां के जीवन में कुछ ऐसे व्यक्ति और कुछ ऐसी घटनाएं थी जिन्होंने उनकी संगीत साधना को प्रेरित किया, मतलब जिससे वो संगीत साधना सीखे। तो देखो कहाँ कहाँ उसको पॉइंट आया, कहाँ कहाँ वो पड़ा हुआ है, देख लो। पहले पहला है बालाजी मंदिर तक जाने का रास्ता। जी हाँ, बालाजी मंदिर तक जाने का रास्ता रसुलन बाई और बतुलन बाई के यहाँ से होकर जाता था। वहाँ पर दो मतलब संगीत गाते थे, रसुलन बाई और बतुलन बाई, ठीक है। इस रास्ते से कभी ठुमरी, कभी ठप्पे, कभी दादाजी दादरा की आवाज़ें आती थी। इन्हीं गायिका बहनों को सुनकर उनके मन में संगीत लग के लग दी। ये जो रसुलन बाई और बतुलन बाई की जो गायक होते थे, ठीक है, इन्हीं दोनों को स्टार्टिंग में देख करके दोस्तों उसके अंदर संगीत की ललक जाग उठी, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, बिस्मिल्लाह खां जब सिर्फ चार साल के थे तब छुप कर अपने नाना को शहनाई बजाते हुए सुनते थे, ठीक है। जब उसके नाना भी शहनाई बजाते थे तो जब वो सिर्फ चार साल का था तो छुप छुप कर अपने नाना को शहनाई बजाते हुए सुनते थे। रियाज के बाद जब उनके नाना उठकर चले जाते थे तब अपनी नाना वाली शहनाई ढूंढते थे और उनकी उनकी तरह शहनाई बजाना चाहते थे, ठीक है। जब दोस्तों रियाज हो जाता उनका नाना का, नाना रखकर चले जाते शहनाई को, तब बिस्मिल्लाह खां आ जाते बचपन में चार साल में, समझ कितना छोटा बच्चा में, तो उसी वो शहनाई को बजाने का प्रयास करते, अपने नाना जैसा बजाने का प्रयास करते। मामूजान अकीबक्स अलीबक्स जब शहनाई बजाते बजाते सम पर आ जाते तो बिस्मिल्लाह खां धड़ से एक पत्थर जमीन पर जमीन में मारा करते। इस प्रकार उन्हें संगीत में दाद देना सीखा, ठीक है। मतलब दोस्तों क्या बोल रहा है कि मामूजान जब बहुत ही अच्छा शहनाई बजाते एकदम पूरा एकदम क्या बोलते हैं उच्च चरम चरम स्तर पर आ जाते तो बिस्मिल्लाह खां धड़ से एक पत्थर जमीन में मारता, ठीक है, और इस प्रकार उन्हें संगीत में दाद देना सीखा। बिस्मिल्लाह खां कुलसुम की कचौड़ी तलने की कला में भी संगीत का अवरोह अवरोह देखा करते, ठीक है। तो बिस्मिल्लाह खां दोस्तों कुलसुम जो कचौड़ी तोलते थे, कचौड़ी तलने की प्रक्रिया में भी संगीत का आरोह अवरोह देखा करते। सोचो मतलब कहाँ कहाँ से संगीत सीख लिए थे। बचपन में बालाजी मंदिर पर रोज शहनाई बजाते। बचपन वो कहाँ पर? बालाजी मंदिर में रोज शहनाई बजाते थे। इससे शहनाई बजाने की उनकी कला दिन प्रतिदिन निखरने लगी। उसकी बचपन बचपन में अब प्रत्येक दिन दोस्तों अगर बालाजी मंदिर में शहनाई बजाएंगे तब तो उसको निखर ही जाएगा ना, क्योंकि रेगुलर अभ्यास हो रहा था, ठीक। तो ये था दोस्तों आप लोगों का कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। एक तो आप लोगों का सिलेबस में नहीं था, अब सब्जेक्टिव में जो वीडियो आएगा वो बड़ा वीडियो आएगा, क्योंकि छोटे छोटे वीडियो अब नहीं आएंगे, क्योंकि अब बड़े वीडियोस, एक वीडियोस में 10 से 15 सवाल दे दूंगा। और देखिए सब्जेक्टिव में एक बार देखोगे तो आप एग्जाम में जाकर लिख सकते हो, ऐसा नहीं कि वहाँ रटना पड़ेगा, ठीक है। समझ लो, हर एक चीज़ को समझा दे रहा हूँ और एग्जाम में बिल्कुल फोड़ करना। दोस्तों आप लोगों का हिंदी लेटर राइटिंग सुन लो, हिंदी लेटर राइटिंग कंप्लीट करवा दिया है, वाच्य पूरा कंप्लीट करा दिया है, पाठ के पाठ के लेखक और कवि के नाम मैंने करा दिया है, तो उसको देख लीजिए। बाकी क्रिया और समास जल्दी करा दूंगा, देख लो, ठीक है। बस चैनल बने रहो और सब्सक्राइब करो ताकि हर एक वीडियो आप देख पाओ। चलिए दोस्तों, love you all, thank you, love you, इतना ही। फिर नेक्स्ट वीडियो जल्द मिलेंगे, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।